हिमालयी क्षेत्र हमेशा से वैज्ञानिकों तथा शोधकर्ताओं के लिए जिज्ञासा का विषय रहा है। हालाँकि आज़ादी के बाद इन ग्लेशियरों पर लगातार अध्ययन किया जा रहा है, लेकिन अब भी हिमालयी क्षेत्र में कुछ glacier ऐसे हैं जिनका नाम भी नहीं रखा गया है। हिमालयी क्षेत्र में ग्लेशियरों के पिघलने से 36 नई झीलें उभरकर सामने आ गई हैं, जिनमें लाहौल स्पीति के जिला मुख्यालय केलंग से 35 किलोमीटर दूर गेपंग घट झील भी शामिल है। हालाँकि विज्ञान तथा पर्यावरण विभाग के निदेशक एस एस नेगी के अनुसार प्रदेश सरकार इस झील में बढ़ते पानी के स्तर पर नजर रखे हुए है और फिलहाल इससे कोई खतरा नहीं है।
लाहौल वैली में केलोंग के पास एक लेक है, लेक एग्जिस्टिंग है लेकिन उसका पानी बढ़ रहा है, तो उसका हमने सरकार को रिकमेंडेशन दी है कि उसको कंट्रोल डिस्चार्ज किया जाए जिससे कि वो सडनली एक बस्ट ना करे।
कार्यशाला में तिब्बत क्षेत्र में बनी पारछू झील का भी जिक्र आया, जिसके चलते कुछ वर्ष पहले इस झील के टूटने के कारण सतलुज में अचानक पानी आ गया था और राज्य में काफी तबाही मची थी। गर्मियों के आते ही इस झील में पानी के स्तर के बढ़ने का खतरा मंडराने लगता है, इसलिए राज्य सरकार पारछू झील के पानी के स्तर पर लगातार नजर रखे हुए है।
इस समय स्थिति ये है कि पानी गर्मी में बढ़ता है लेकिन हम उसको मॉनिटर कर रहे हैं, continuously round the clock monitoring कर रहे हैं। चाइना में है, तिब्बत में है, लेकिन फिर भी हम उसको मॉनिटरिंग कर रहे हैं क्योंकि अगर उसमें कोई पानी ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ता है तो तबाही हिमाचल में मचेगी। लेकिन इस समय ऐसी कोई अलार्मिंग बात नहीं है।
एक अन्य बात जो सामने आई कि हिमालयी क्षेत्र में जहाँ एक ओर कुछ glacier सिकुड़ रहे हैं और उन्नीस सौ बासठ से अब तक इनका क्षेत्रफल 21 फीसदी घट गया है, वहीं कुछ glacier ऐसे भी हैं जिनका आकार लगातार बढ़ रहा है। उल्लेखनीय है कि दुनिया भर में 12,000 glacier मौजूद हैं, लेकिन इनमें से केवल 100 ग्लेशियरों पर ही अध्ययन किया गया है कि विभिन्न हिमालयी नदियों पर बनी जलविद्युत परियोजनाओं तथा इन पर आधारित जनजीवन व आर्थिकी के चलते ग्लेशियरों पर और अध्ययन करना अति आवश्यक है, ताकि तेजी से पिघलते ग्लेशियरों का मानव जीवन पर पड़ने वाले असर का आकलन किया जा सके।
It is a matter of great concern because our and all the river uh, valleys and the river systems which are available in the state and as well as in the whole of the Gangetic plain, they are totally dependent on the Himalayan rivers.
Nandini Mittal, DD news, Shimla.